नमस्ते बच्चो आज हम हमारे पाटे पुस्तक का नाया पाट सेखने जा रहे हैं। हमारे पाट का नाम है कुलू का दसहेरा। बच्चो हर एक तवारों के बारे में आपको जानकारी हासिल होती है। उसके बारे में लेखक ने यहां पर हमें अलग सी उसकी कहानी यहां पर बता ही गही है। आपको बड़ा मज़ा आ जाएगा और यह भी पता चलेगा कि हर एक शेत्र में तिहवार मनाने के पीछे की कुछ दंतक अथाएं भी अलग-अलग होती है और मनाने का तरीका भी बहुत अलग होता है तो उसी तरह से आज हम कुलू घाटी के यहाँ पर मनाये जाने वाले दश बच्चो, स्री राम की रावन पर विजय के उपलक्ष में दशहरे का तेवार मनाया जाता है हम दशहरे को हर्ष और उल्लास के साथ मनाते हैं कुलू का दशहरा देश भर में विशिश पहचान रखता है इस पाट में लेखक ने कुलू के दशहरे की अनोटी छटा एक सुन दरवर्नन किया हुआ है तो पढ़ते हैं हम इस पाट को बच्चो देव भूमी के नाम से प्रसिद्ध कुलू घाटी के लोग प्रत्यक्ष रूप से देव संस्कृती से जुड़े हुए हैं इनकी देवता किसी दूसरे लोग के निवासी नहीं होते बलकि इनके साथ गाव गाव में रहने वाले सूख दूख के साथी देवता रत के रूप में साकार हो उटते हैं कुलू घाटी के गाव में हर देवता का अलग मेला होता है जिसमें आस-पास के गाओं के देवी देवता और लोग शामील हो जाते हैं डोल, नगारो, कर्टाल, शहनाई, इत्याधी वाद्दे यंत्रों से यहां की वादिया जूम उठती है अक्तुबर माहों में ऐसा लगता है मानो कुलू के उचे परवच्शिकर जरने वादिया और रोहतांक की गोद से निकली हिम सरिता विपाशा की लहरे सभी मस्ती में जूमने गाने और नुत्य करने लगी हो जिस और देखो पालकी में सजधच कर देवता बाजे गाजे के साथ और परमपरागत वेशबूशा में सजे स्त्री पूरूश दिखाई देते हैं सबका रुप तराई में बसे समतल मैदान ढालपूर की ओर होता है कुलू का यह दसरा लोगों और देवताओं की मिलन स्तली है जुक कर भीड में उपस्तित लोगों का अभिवादन करना पहाड में प्रचलित आदम और देव के अटूट रिष्टे का परिचायक है एक कीवदन्ती के अनुसार ढालपूर मैदान का नामकरन राजा बहदूर सिहा द्वारा सोलहवी शताब्दी में अपने छोटे भाई मिया ढाल सिहा के नाम पर किया गया था बच्चो यहाँ पर कुलू की घाटिया जो है परवतिय क्षेत्र जो होते हैं वहां की जो वादिया होती है वो बहुत ही सुन्दर होती है और ऐसे ही यहाँ पर उस तल को देव भूमी कहा जाता है देवों की भूमी कहा जाता है क्योंकि बच्चो अकसर हम ऐसे ही देखते आए हैं कि देवताएं जो है वो परवतिय क्षेत्र में ही रहते हैं जहां पर शांदी बनी हुई रहती है और इसी तरह से देव भूमी ऐस परवतिय शेत्रों को ही कहा जाता है तो कुल्लू भी इसी तरह से घाटियों से बना हुआ एक प्रसिद्ध देव भुमी मानी जाती है और यहां पर जो दशेरा मनाया जाता है वो बहुत ही अलग तरीके का है जो अब हमने यहां पर पड़ा है कि किस तरह से यहां पर परवत शिकरे, ढ़ने, वादिया और रोहतांग रोहतांग यानि दो परवतों के बीच की जो दरीया होती है उसे कहते हैं रोहतांग उनकी गोच से निकली हिम सरिताए यानि बर्ब की नदिया विपाशा की लहरे सबी मस्ती में जूमने, गाने और नुत्य करने में हूँ यानि कि इसी तरह से कुलू का दाशेरा लोगों को देवताओं की मिलन स्टली यानि यहाँ पर दाशेरी के दिन देवताओं का मिलन होता है और जो अधान होता है जहाँ धालपूर का मैदान जहापर समतल है यानि गाटिया नहीं है पूरी तरह से समतल भाग है मैदान का भाग है और वही पर यह सब दशेरा बड़े धूम धाम से मनाया जाता है एक किवदंती के अनुसार ढालपूर में किवदंती यानि एक दंत कथा के अनुसार इस ढालपूर मैदान का नामकरन राजा बहदूर सियंह द्वारा सोलई शताबदी में उसने अपने छोटे भाई मिया ढाल सियंह के नाम पर किया गया था तो इस तरह से यहाँ पर ये देवभुमी का वर्णन लेखक ने बड़े ही सुन्दरता के साथ किया हुआ है कुलो के दसरे को जिस बात से अंतरराष्टिय खाती मिली है वह है यहाँ का लोकुनृत्य आज भी दसरे को लोकुनृत्य उद्जह के रूप में जाना जाता है लोकुनृत्य यहाँ की माटी के कन-कन में समया है यहाँ के जनमानस की रगों में पन-पना है तो बच्चो यह जो कुलू का दसरे है इससे अंतरराष्टिय प्रसिद्धी मिली है यहाँ के खास जो है वो है यहाँ का लोकुनृत्य आज भी इस दसरे को लोकुनृत्य उद्जह के नाम से भी जाना पहचाना जाता है बच्चो जैसे हम इस कोंकन भूमी पर रहते हैं हमारी यह छोटी सी परवतिय भी शेत्र जैसा ही है हमारे यहां पर भी इस तरह से प्रसिद्ध होली का त्योवार मनाया जाता है जिस तरह से कोकन कहा तो होली का त्योवार एक खास नाम से प्रसिद्ध होता है उसी तरह से कुलू का दसेहरा प्रसिद्ध है बच्चों हम आगे पढ़तेंगे कि जिस तरह से इस कुलू घाटी पर दसेरेक में देव देवताओं को नचाया जाता है, उनकी पालकिया निकली जाती है, लोग कितने जोश में और उत्सहा में होते हैं, एक बहुती सुन्दर और हर एक व्यक्ति के मन में जोश भरने वाला, लोग अपने सारे सुक दुखों को भूल कर इस परव में ऐसे शामिल हो जाते हैं, उसी तरह से हमारे इस कोकन भूमी में भी होली का त्योहार जो मनाया जाता है, वो उसी तरह से है, प्रसिद्न है, और जो यहाँ पर मनाया जाता है दसेरा, वैसे हमारे यहाँ पर वो कुल क्या निकालना उनको उनका मिलन करना उनको नचाना उस तरह के से भीड और उत्साह लोगों में भरा हुआ रहता है जहाँ भी नजर आती है लोग अपनी परमपरागत वेश भूशा में वाद्दे यंत्रों की लई पर एक सुन्द एक दूसरे की बाहूं में बाहे डालते जूमते गाते नजर आते हैं कई लोग मस्ती में जूमते हैं तो कई देवता के रत को नचाया जाता है पूरे डालपूर मैदान में जगर जगर गड़े तंबों में देवता के साथ लाए लोग ठहरते हैं और एक सब्ताह तक देवता और लोग नृत्य का आनन्द लेते हैं क्यों बच्चो यह जो हम पढ़ रहे हैं इस परवका जो वर्नन यहां पर कर रहे हैं ऐसे ही हमारे यहां पर हम जैसे मैंने आपको कहा है कि खोली में जैसे तेवार मनाया जाता है पूरे 8-10 दिन के लिए जिस तरह से देव देवताओं के पालकियों और रत के साथ यह सब लोग जूम उठते हैं दिन रात उसे उसके साथ खुमते रहते हैं तो यही यहां पर भी उन्होंने उसी तरह से मनाया गया है जरूर आपको हमारे यहां की उस होली में होने वाले पालकी जो चलती है उसी की याद आपको आएगी कुलू का दसेरा व्यापारिक दुरुष्टी से बहुती महत्वपूर्ण रहा है प्राचिन काल से ही यह मेला अंतरराष्टिय मंडी के रूप में विख्यात है याने प्रसिद्ध रहा है ऐसा माना जाता है कि दसेरे को व्यापारिक रंग राजा मानसिया ने दिया सत्रहविश अताबदी में कई पर्वतों को लांकर व्यापारी चीन, रूस, लद्दा, तिबद, मकरकंद, लाहुल्स, तिती से दसेरे में व्यापार करने आती थे देखो उस समय उन और घोड़ों का व्यापार होता था अच्छी नसले के गोड़े उचे दामों पर बिखते थे आज भी यहाँ लाखों का व्यापार होता है, पशु मेले भी लगते हैं तो देखो बच्चों, इस कुलु घाटी में तशेरे का चो पर्वो मनाया जाता है, तिवार मनाया जाता है उसकी खास बात यानि यहाँ पर व्यापारिक दुष्टी से बहुती मतवर हाए, यहाँ खास तोर पर पर्वतिया इलाखा यानि यहाँ पर जो सफर करने के लिए साधन एक ही होता है, जो जादस लोग वहाँ पर इस्तिमाल करते हैं, और वो होते हैं, घोड़े यानि पर वाहाँ पर इनके कपड़े बहुती लोगों को लगते हैं, तो उस समय और घोड़ों का व्यापार के मेले के मेले लगते हैं, और इसलिए इस जगप अर दसरे में व्यापारिक दुष्टी से यहाँ महत वरा है, क्योंकि आनेक गाव से आनेक दूरा दूर के जगha से यहाँ पर लोग आते हैं और फिर इस मार्केट में याने बाजार में इस उन को याने लोकर जो है उसे और घोडों का व्यापार में बहुत ही अच्छी तरह से यहाँ पर बड़ती मिल जाती है लाखो का व्यापार यहाँ पर होता है और इसी तरह से इसलिए यहाँ पर जो व अन्य भागों में विजय दश्मी के समाप्त होने के बाद कुलू का धशरा शुरू होता है। अन्य भागों में विजय दश्मी से शुरू होकर यह मेला एक सप्ताह बात पोर्णिमा को समाप्त होता है। यहाँ पर जो कहा गया है कि शास्त्रिय दुरूष्टी कौन से देखा जाए तो उसे भी महत्व दिया गया है और कर्मकान की विधी का भी इसमें समाविश किया जाता है। इसके पीछे का जो दंत कताएं हैं वो भी कताएं थोड़ी सी अलग रूप से मनाए जाती है। कर्मकान याने किसी के उपर ऐसे जबर जबरदस्ती से याने कोई बुर्य व्यभार वहाँ पर हुआ हो। ऐसे कि इसमें भी यहाँ पर कुछ विधीयों का समाविश यहाँ पर किया गया था। इस दसेरे का एक महत्व यहाँ पर दिया गया है। वो दंत कता है। एक रोचक गटना की चर्चा यहाँ के जनमानस में आज भी होती है। कहा जाता है कि सत्रवी शताबदी में राजा जगत सिहा का सामराज जथा। एक बार किसी ने उसे दुरगादत्त नामक गरिप्रामन की जूटी शिकायत कर दी। कि उसके पास एक पथा यानि लगबग एक किलो सच्चे मोती है। मोती की बात सुन राजा चोग गया कि यह तो राज लक्ष्मी है। उसे राज कोश में होना चाहिए ब्रामन के घर मोतीया का क्या काम। राजा ने अपने आदमी भेज कर ब्रामन से मोती लाने के लिए कहा। उस समय राजा मनी करन की यातरा पर जा रहा था। गरिब ब्रामन के पास मोती नहीं थे। फिर भी उसने राजा को कहलवा भेजा कि जब महाराज वापस लोटेंगे तब मोती मिल जाएंगे। राजा के लोटने पर उसने पूरे परिवार को घर में बन कर दिया और बाहर से आग लगा दी। आग की लपेट में जहां भीतर गरी ब्रामन का परिवार जल रहा था। वही बाहर कटार से वह अपना मास काट-काट कर फेक रहा था। और कहता जा रहा था ले राजा तेरे पथा मोती ले राजा ब्राम्मन का सह परिवार बलिदान राजा को कचोटने लगा वह पश्चाताप की आग में जलने लगा राजा का खाना पिना सब लूट गया उसने ब्राम्मन हत्या के कलंक को धोने के कई उपाय किये मगर सब बेकार अंत में राजा को सुप्रसित संत पोहरी बाबा की शरन में जाना पड़ा बाबा ने उपाय बताया राजा यदि वैश्चनव हो जाएं और आयोध्या से रगुनाज जी की मूर्थी लाकर यहां स्तापित करे और सारा राज्य रगुनाज जी को सौपे और स्वयम मुख्य सेवक बन कर राज्य का संचालन करे तो उसके पाप का प्रायशित हो सकता है तबी से सारा राज्य रगुनाज जी के आदी मानने की परंपरा चली आ रही है कुल्लू का विश्व विख्या दशहरा लंका दहन के साथ संपन्न होता है ढालपूर मैदान के अंतिम छोर पर व्यास नदी के किनारे जाड़ फूस एकत्रित करके उसे लंका का नाम दिया जाता है जिस पर रावन का मुखोठा रखा जाता है यहाँ पर रावन से युद्ध का अभीनव किया जाता है अभीनव याने नाटक किया जाता है उस तरह का एक रोल किया जाता है कि मानो वो लंका है, लंका में रावन है और वहाँ पर राम और रावन का युद्ध चल रहा है इस तरह से वहाँ पर अभिने किया जाता है इसमें राजा अपनी छटी हर्मानी बाग के महंत को थमा देता है महंत याने पूजारी फिर तीर निकाल कर कोटी लग या सारी के किसी आदमी को दिये जाते है वह आदमी तीर का निशान रावन को लगा कर राजा को वापस सोब दिता है राजा इन तीरों को रगुनाज जी को सोब दिता है जिसके बदले रगुनाज्जी की और से राजा को बगा दिया जाता है तीर मारने के साथ ही रावन और लंका को आगलग लगा दी जाती है उसी समय पांच बलिया दी जाती है और वो पांच बलिया होती है भैस की, मेंड़क की, सुवर की, मुर्गे और केकडे आदी की बली होती है इसी दौरान देवी हिंडीबा भी उपस्तित होती है तहकती हुई ज्वाला के बीच जो व्यक्ति रावन के सीर को उठा कर लाता है उसे पुरस्कृत किया जाता है देखो बच्चो जैसे की रावन को जलाया जाता है उस समय उसका जो सीर उस जलते हुए आग में से जो लेकर आ जाता है उस ज्वाला से उस व्यक्ति को पुरस्कृत किया जाता है इस तरह की वहाँ पर प्रता है रावन दहन करने पर वहाँ पर पांच बलिया दी जाती है पांच जिवों की बलिया दी जाती है और वो पांच जिवों होते हैं एक भैस एक मेंड़क एक सुवर मुर्गे और केकडे की तो इस तरह की वहाँ की जो प्रता है और यही एक जो हम देख रहे थे की कर्मकांड यहाँ पर वुए था कि एक ब्राह्मन के साथ किस तरह से उसने अपने पूरे परिवार को जला कर खुद की शरीर से मास काट काट कर राजा को उस मोतियों के रूप में दे रहा था. तो इस तरह से उसका प्रायशित करने के लिए वहां के राजा को एक बाबा ने इस तरह का उपाय सुजाया था और वही प्रथा वहां पर चल्दी आ रही है तो देखो उस आग में से जो व्यक्ति रावन के सीर को उठा कर लाता है उसे पुरस्कृत करिया जाता है इसके साथ ही रत यातरा पीछे मूर्थी है सीता जी की मूर्थी लाकर जब रगुनाच जी के साथ रग दी जाती है मानो उसे रगुनाच जी लंका से चुड़ा कर लाए हो जैसे कि राम ने लंका से सीता को वापस रावन के जाल से चुटकार पाकर युद्दगर के लाए थे उसी तरह से वहाँ पर उसकी मूर्थी लाकर राम के साथ रगी रगुनाच जी के साथ रगी जाती है तो इस तरह से वहाँ पर वो अभी नहीं यहाँ पर पूरा किया जाता है पूरे रामायन का इस तरह से कि लंका दहन और सीता का फिर से राम के पास लोटाना इस तरह का यह अभी नहीं यहाँ पर चलता है इस तरह साथ दिन तक हर्षव लास, गीत, संगीत और नुत्य के साथ कुलू का दशहरा संपन्न होता है तो बच्चो इस तरह से इस कुलू के दशहरे की ये कहानी है उसके पीचे की ये सारी दंतकताएं है और इन सब को देखा जाए तो एक अलग कता की कुछ दंतकताएं ऐसे ही बनी हुई है वो सचमुष है या नहीं, कुछ कताएं सच होती है, कुछ ऐसे रचित कताएं होती है लेकिन इस तरह से इस कुलू घाटी में मनाये जाने वाले दसेहरे की पीछे की एक दंत कथा है और उसके पीछे का जो शास्त्रिय तथा उन्होंने कर्मकान का जो विधी यहाँ पर बताई गई है तो इस तरह से यहाँ पर यह सब कुछ मनाया जाता है इस तरह कि उनकी जाने के पीछे के संस्कृतिया पद्दती अलग-अलग होती है संस्कृतिया रिती रिवाज अलग-अलग होते हैं तो आज हमने इस पार्ट में कुलू घाटी में मनाये जाने वाले दसेहरे के एक अलग त्यवार के तरीके को हमने चाना है पहचाना है तो इस तरह से इस त्यवार हमें ग्यान दे जाते हैं और क्यूं मनाये जाते हैं और उसके पद्दतिया इन सब के बारे में जानकरी हमें हासिल होती है और इसलिए हमें हर एक त्यवार में त्यवार के पीछे के कारणों को दूनना चाहिए और उसे पढ़ना तो जरूर चाहिए उसकी जानकरी हासिल करनी चाहिए क्योंकि बच्चों हमारा भारत देश जो है इस भारत देश में अनेक जाती धर्म के लोग रहते हैं और उसी तरह से जितनी जातिया और धर्म है उतनी ही त्योहार यहां पर भी मनाए जाते हैं तो हमें हर एक त्योहार के पीचे का कारण और उस ते मनाने का तरीका हमें जरूर समझना चाहिए उसकी जानकरी हमेरे पास होनी चाहिए तो यही इस पार्ट के पीचे का एक उद्धेशय यहाँ पर है कि लोग बच्चों को अलगरक संस्कृति का परीचे हो जिसमें एकता की भावना निर्मान हो जाएगी तता तिवारों के महत्व क्या है वो क्यों मनाये जाते है किस तरीके से मनाये जाते है तिवार मनाने के पीचे के कारण क्या है तो ये सब बाते जो हैं वो हमें ऐसे तिवारों को मनाने पर या ऐसी कहानियों को पढ़ने के बाद हमें पता चलता है आज तक हमने खोली दसेरा मनाने काइब कारण मिंस उद्देश हमने देखा है कि किस तरह से रावन का दहन हर जगह पर इस तरह से दसेरे की दिन रावन का दहन किया जाता है लेकिन यहां का जो दहन है वो एक अभिनए के साथ एक अलग तरीके से किया जाता है और उसमें किसी पांच जिवों की बली भी दी जाती है इस कहानी को थोड़ा सा अलग तरीके से हमने देखा है कि तेवार मननने का एक बहुत ही अलग तरीका रिती रिवास यहाँ पर हमने पढ़ा है बच्चो यह लेसन हमारा यही पर समाप तो होता है आपको इसे फिर से पढ़ना है और हम अगले पिरेड में इस पाट के प्रश्न उत्तर के बारे में जानकारी हासिल करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद हम अलग जोगा है यहाँ दो के लिए हैँ तो हम लोग तो हम दोगए बच्चो बच्चो अटीज बच्चो अलग के लिए है और करेंगे लिए।